तो चलिए लास्ट क्लास में हमने एजुकेशन टेक्नोलॉजी के बेसिक्स समझे थे और अब इस क्लास में हम प्रिंसिपल्स ऑफ Educational Technology पर डिस्कशन करेंगे। इससे पहली क्लास में हम क्या डिस्कस कर चुके थे देख लीजिएगा आप लोग, ये सारा हम इससे पहले क्लास में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो अभी जो क्लास पढ़ने वाले हैं इससे पहले आप जो पार्ट वन है Educational Technology का उसको देख लीजिएगा, सो that कि आपको आज की क्लास समझ में आ पाए। तो प्रिंसिपल्स ऑफ Educational Technology कौन कौन से प्रिंसिपल्स हैं, देखिए कौन कौन से सिद्धांत इसमें हैं। तो प्रिंसिपल ऑफ पर्पसिवनेस, उद्देश्य का सिद्धांत कि जो आप तकनीकी यूज कर रहे हो उसका उद्देश्य होना चाहिए। प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमी, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत पैसा खर्च करना पड़े, कॉस्ट इफेक्टिव होनी चाहिए। Principle of ease in the use of an aid, सहायक के रूप में प्रयोग करने में आसानी हो, जटिलता ना हो, ठीक। प्रिंसिपल ऑफ अवेलेबिलिटी, आसानी से प्राप्त हो जाए। प्रिंसिपल ऑफ सिंप्लिसिटी, बहुत ही साधारण हो। प्रिंसिपल ऑफ स्टिमुलेशन, जिस प्रयोग हेतु आप यूज कर रहे हैं उसमें या क्या करें पूरी तरह से वैलिड हो। और प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ प्रिपरेशन, आप खुद से बना सके। एक्चुअल में ये प्रिंसिपल ऑफ Educational Technology है, बट इसको आप principle of audio visual aid भी कह सकते हैं, ठीक है ना, दोनों एक ही में काम आ जाएँगे आपके। ऑडियो विजुअल एड्स क्या होते हैं? ऑडियो मतलब होता है सुनना, विजुअल मतलब होता है देखना। तो ऐसी सहायक वस्तुएँ जो देखने और सुनने में काम आए। Materials that help to make learning experiences clear and vivid by appealing to these senses are called audio visual. तो सुनने और देखने में प्रयोग आने वाली वस्तुओं को हम श्रव्य दृश्य सामग्रियाँ कहते हैं। The effective application of such technology is audio visual technology, और इस तरह की जो तकनीकी होती है इसको हम ऑडियो विजुअल तकनीक कहते हैं। एजुकेशनल कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ये कुछ और टर्म्स हैं जिनको जानना है आपने। Audio visual media, learning resources and instructional and educational media, ठीक है। तो क्या होता है एजुकेशनल कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, क्या होता है ऑडियो विजुअल मीडिया, क्या होता है लर्निंग रिसोर्सेज, क्या होता है इंस्ट्रक्शनल और एजुकेशनल मीडिया, इसके संबंध में आप कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिएगा। तो audio visual aid are multisensory materials which motivate and stimulate the individual. एक ऐसे मल्टीसेंसरी मटेरियल्स होते हैं जो किसी भी बच्चे को सीखने के लिए प्रेरित करते हैं। These are planned educational materials that appeal to the senses of the people, quicken learning facilities for clear understanding. और बच्चों की समझ का, अ, त्वरित विकास करने में भी क्या होते हैं, ये सहायक होते हैं। According to Edgar Dale, Edgar Dale ने एक कोन ऑफ एक्सपीरियंसेस दिया हुआ है, शायद आपसे मैं डिस्कस कर चुका हूँ इससे पहले भी, ठीक है, जिसमें वो बोलता है कि सबसे कम सीखता है बच्चा सुन करके ऑडियो के द्वारा, फिर सीखता है विजुअल के द्वारा, फिर अगर ऑडियो और विजुअल दोनों साथ आ जाए तो ज्यादा सीखता है। इसके बाद वो सीखता है किससे, आपका डायरेक्ट एक्सपीरियंसेस से। तो ये कोन ऑफ एक्सपीरियंस है, इसको भी आप याद कर लीजिएगा कि एडगर डेल द्वारा ये दिया गया है, ठीक है। Audio visual aids are those devices by the use of which communication of ideas between persons and groups in various teaching and training situations is helped. तो ऐसे ऑडियो विजुअल एड ऐसी डिवाइसेस होती हैं जिनकी सहायता से हम विचारों का, अ, जो संप्रेषण है वो आसानी से कर पाते हैं और सीखने में इससे आसानी मिलती है। देखो, कन्फ्यूशियस एक चाइनीज फिलोसोफर रहे हैं, जैसे आपने एरिस्टोटल का नाम सुना होगा, प्लेटो का नाम सुना होगा, वैसे ही कन्फ्यूशियस भी हैं। इन्होंने एक कोट दिया है अपना, I hear and I forget, मैं कुछ सुनता हूँ और मैं भूल जाता हूँ। I see and I remember, ठीक है, मैं कुछ देखता हूँ और मुझे याद रहता है। I do and I understand, मैं कुछ करता हूँ, मुझे, मैं समझ जाता हूँ। मतलब कि जो चीज आप सुनेंगे उसे आप जल्दी भूल सकते हैं, जो चीज देखेंगे वो थोड़ा लंबे समय तक आपके मस्तिष्क में रहेगी, और जो कुछ आप करेंगे वो तो आप जीवन भर नहीं भूल सकते। ये आपने अनुभव लिया भी होगा, इसीलिए हम बोलते हैं बच्चों को लर्निंग बाय डूइंग के माध्यम से सिखाना चाहिए, ठीक है। अब देखिए रिसर्च क्या कहती है, बहुत सारी स्टडीज हुई हैं, उसमें देखा गया है कि जो भी कुछ बच्चा देखता पढ़ता है वो दस प्रतिशत उसको याद रहता है। पढ़ने से तो दस ही प्रतिशत याद हो रहा है। देखो आप, जो कुछ बच्चा सुनता है वो उसको बीस प्रतिशत याद रहता है, ठीक है ना। तो इसलिए आप सिर्फ पढ़े ना, सुने भी। इसलिए कहते हैं कि जब आप पढ़ रहे होते हैं तो आप बोल बोल के पढ़ें, लाउड रीडिंग करें, क्योंकि आप ही की आवाज आप सुन भी रहे होते हो तो आपको याद हो जाता है। Thirty percent of what they see, जो वो देखते हैं उसका थर्टी परसेंट उनको याद रहता है। और अगर कोई ऐसा कंटेंट है जो सुन भी रहे हैं, देख भी रहे हैं, मूवीज हैं, तो उनको लंबा याद रहती है। और सेवेंटी परसेंट अगर वो चीज पढ़ा रहे हैं, ये तो फैक्चुअल है, आप लोग भी टीचिंग करते होंगे, जो कंटेंट आप पढ़ा रहे होते हैं, जो आपने पढ़ा दिया होता है, वो आपको बहुत लंबे समय तक याद रहता है, है ना। और ninety percent they say and do, और कोई चीज आप कर रहे हैं और बोल भी रहे हैं, जैसे कि आप साइकिल चला रहे हैं या आप कार चला रहे हैं और बता भी रहे हैं कि इसको ऐसे चलाना चाहिए और आप उसको चला भी रहे हैं, तो दोनों एक्सपीरियंसेस आप लेते हैं तो नाइन्टी परसेंट आप इससे सीख जाते हैं।
This arithmetic though not exact highlights the importance of the audiovisual aid. तो ये इंपॉर्टेंस है ऑडियो विजुअल एड की। Classification of audio visual aid, जो दृश्य श्रव्य सामग्री होती है उसका क्लासिफिकेशन देख लीजिए कैसे हो सकता है। पहला तो प्रोजेक्ट, प्रोजेक्टेड एड्स होते हैं, प्रक्षेपित, अ, सामग्रियाँ इनको कहते हैं। नॉन प्रोजेक्टेड एड्स होते हैं, अप्रक्षेपित, अ, सामग्रियाँ कहते हैं इनको, और एक्टिविटी एड्स होते हैं जिसमें बच्चा करके सीखता है। अब प्रोजेक्टेड एड्स क्या होते हैं? तो projected aids is one which item to be observed in projected on the screen using electronic material, ठीक, मैकेनिकल डिवाइसेस सॉरी। जैसे प्रोजेक्ट्स आपने देखे, प्रोजेक्टर्स आपने देखे होंगे, ओवरहेड प्रोजेक्टर देखे होंगे, जहाँ पर क्या करते हैं आप कोई स्लाइड लगा देते हैं और वो स्लाइड बच्चों के सामने उनको दिखाई दे रही होती है, ठीक है। सेकंड होता है आपका नॉन प्रोजेक्टेड, एक मिनट, अच्छा यहीं तक है। तो देखिए प्रोजेक्टेड के अंदर कौन-कौन से आते हैं, नॉन प्रोजेक्टेड के अंदर कौन से आते हैं, मैं इसको थोड़ा सा आपके लिए जूम कर दे रहा हूं, देखिएगा। प्रोजेक्टेड एड्स कौन-कौन से हैं? Films, film projector, film strip and film strip projector, slides and slide projector, episcope and episcope, ठीक है, O H P overhead projector, television है, एलसीडी है, ये सब क्या है, प्रोजेक्टेड एड्स हैं। नॉन प्रोजेक्टेड टेक्निक्स या एड्स क्या होते हैं, जैसे चार्ट हैं, ग्राफ्स हैं, थ्री डायमेंशनल आपके मॉडल्स हैं, ऑडियो विजुअल एड्स हैं, ये सब नॉन प्रोजेक्टेड होते हैं। ठीक हो गया, तो इनको देख लीजिएगा आप, इनका इसका फिगर जो है इसको आप एक काम करिए ना, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और नोट कर लीजिएगा। हो सकता है आपके एग्जाम में एज इट इज आ जाए कि भाई cartoon comes under which among the following, projected, non projected और एक्टिविटी एड, या फिर ग्राफिक, डिस्प्ले, थ्री डी या ऑडियो, ये सब आपको याद करना है। एक्टिविटी क्या होती है आप जानते हैं, जिसमें आपको एक्टिविटी करने का अवसर मिलता है वो एक्टिविटी एड्स हो जाते हैं। ठीक, तो इस तरीके से ये आपका कंटेंट आज का हम पूरा कर रहे हैं। और, अ, Educational Technology के दोनों वीडियोस में, जो इससे पहले वीडियो था पार्ट वन और पार्ट टू जो ये है, इसको पढ़ के आप ये कंप्लीट कर लेते हैं। डीपली देखिएगा, कोई भी क्वेश्चन आपका होता है, कोई क्वेरी होती है तो आप लिख दीजिएगा, उस पर हम अमल करके आपको फिर अगेन नेक्स्ट वीडियो में और क्लियर कर देंगे, ठीक है।